Everyone, you are welcome to Best Notes tutorial. In this video, we will be covering some MCQs. This is day 14. ये डे 14 का वीडियो है। एंड अगर आप लोग मेरे चैनल पर अभी अभी आप लोगों ने ज्वाइन किया है तो आप लोगों को बता दूं तो कि हमारा एक एमसीक्यू ग्रुप चलता है। आ, उस एमसीक्यू ग्रुप में आपको डेली एक पीडीएफ मिलती है और उसमें आपको 15 टू 20 क्वेश्चंस आपके होते हैं विद एक्सप्लेनेशन और की पॉइंट आप बोल सकते हैं विद की पॉइंट। और ये जो आपका ग्रुप चलता है इसकी फ़ी आपकी जस्ट हंड्रेड रुपीज़ मंथली है। और अगर आप ukpsc, यूपीटीजीटी, पीजीटी और यूजीसी नेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो एक शेड्यूल बनाने के लिए हमने जितने स्टूडेंट हैं उन्होंने रिक्वेस्ट की थी कि एक ग्रुप शुरू कीजिए जिससे कि डेली कुछ प्रैक्टिस हम रह पाएँ, टच में हम रह पाएँ। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आपका ये एमसीक्यू सेशन। इसमें एक चीज़ और है कि जो ये क्वेश्चन है ये आपके फॉकनर से रिलेटेड हैं, राइट। सो अगर आप लोगों को ने फॉकनर वाली सीरीज नहीं देखी, इसमें हमने एक सीरीज और हम अपने चैनल पे चला रहे हैं, उसमें हम आ, हर राइटर के थ्री वर्क्स कंप्लीट करते हैं, उसमें समरी, उसके कैरेक्टर्स और इवेंट से रिलेटेड पूरी स्टोरी को हम एक्सप्लेन करते हैं। तो पिछला जो हमने राइटर कंप्लीट किया था वो था आपका विलियम फॉकनर, और विलियम फॉकनर के तीन वर्क हम लोगों ने कंप्लीट किए हैं। तो पहला वर्क हम लोगों ने कंप्लीट किया था विलियम फॉकनर का, थोड़ा सा रिवीजन भी हो जाएगा आप लोगों का, sound and fury, okay, sound and fury. दूसरा था as I lay dying, as I lay dying. इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि ये राइटर, ये किस राइटर के वर्क है। तो पहला था आपका साउंड एंड फ्यूरी, दूसरा हमने किया था एज आई ले डाइंग, और तीसरा था light in August, light in August. तो ये तीन हमने कंप्लीट किए थे। तो इन तीनों, आ, ये जो तीन वर्क हैं और जो फॉकनर है, इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से इसमें हम पूछे, पूछेंगे। तो चलिए डे 14 का शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन जो है वो आप लोगों का ये है। अब आप लोगों को इसमें डायरेक्टली आपको आंसर सामने दिखाई देता है, तो इसमें हम थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं जिससे आप लोगों को आपका रिवीजन हो जाए। Where does Quentin attend college? तो क्विंटन जो है वो कहाँ पर कॉलेज अटेंड करता है? तो स्टोरी हमने देखा था हार्वर्ड में। इसमें आप लोग देख सकते हैं कि जो सेकंड सेशन है वो कमेंस होता है, it commences on June second 1910 in Cambridge Massachusetts where the narrator Quentin attends Harvard University. जहां पे कि जो नैरेटर था स्टोरी का वो क्या करता है, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी को ज्वाइन करता है। अब दूसरा जो वर्क है आपका the sound and fury, उससे क्वेश्चन है, what other Faulkner book start, uh, stars the Compson family? तो हम लोगों ने देखा था कि पूरी जो स्टोरी है वो कॉम्पसन फैमिली से रिलेटेड uh, है और ये जो वर्क था uh, वो फॉकनर का था। तो वो वर्क कौन सा है आप लोगों का? This sound and fury. तो साउंड एंड फ्यूरी जो है उसमें हमें कॉम्पसन फैमिली uh, देखने को मिलती है। This Sound and Fury is the novel by American author William Faulkner. यह हम लोग देख चुके हैं already. And several narrative styles including stream of consciousness. तो बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप मॉडर्न इंग्लिश लिटरेचर को पढ़ रहे हैं तो उसमें हर वर्क में आपको लगभग स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस देखने को मिलेगा, जो कि वर्ल्ड वॉर सेकंड के टाइम से आप लोगों को आ, उसके बाद जो भी राइटर हुए हैं उन्होंने इसको कहीं ना कहीं एम्प्लॉय किया है। And this work Sound and Fury got published in 1929 and it is Faulkner's fourth novel. तो तीन नॉवल तो हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं, उसकी स्टोरी आप लोगों को पता होगी। Where is Absalom Absalom set? इसमें जो एब्सलम एब्सलम है वो कहाँ पर सेट किया गया है? योकना पटावफा काउंटी मिसिसिपी, इसमें उनका एक वर्क है। और योकना पटावफा काउंटी ये उनका एक इमेजिनरी क्या है, शहर है, इमेजिनरी प्लेस उन्होंने क्या किया है, मिसिसिपी में बनाया है। अपनी हर एक राइटर जो भी अपनी कोई स्टोरी लिखता है वो एक इमेजिनरी प्लेस को सेट करता है और उसी प्लेस पर वो अपनी अपना जो प्लॉट होता है उसे सेट करता है। तो जो राइटर हैं फॉकनर, उन्होंने योकना पटावफा काउंटी एक प्लेस है उस पर क्या किया है, अपनी पूरी स्टोरी क्या की है, सेट की हुई है। William Faulkner's Absalom Absalom was first published in October 26, 1936. ये आपका 1936 में पब्लिश हुआ था। And like many of Faulkner's work, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि फॉकनर के जो बहुत सारे वर्क हैं वो आपका फिक्शनल योकना फटाफा काउंटी में सेट है, तो ये एक फिक्शनल प्लेस है। Although the novel is set in 1909 or 10, many of events described in the story occur 1800. तो ये जो उनकी उनका जो वर्क है एब्सलम एब्सलम, वो ज़्यादातर उसमें जो वर्क है, जो प्लॉट है, सॉरी जो प्लॉट है वो 1800 में सेट है। Who is the first narrator of Thomas Stephen story? जो थॉमस स्टीफन स्टोरी है उसमें जो फर्स्ट नैरेटर है वो कौन है? तो वो है आपका Rosa Coldfield. Now let's come to the fifth one. In what year did Thomas Stephen Stupin appear in Jefferson? कौन सा वो साल है जिसमें कि थॉमस स्टूपिन जेफरसन में दिखाई देता है? So it was 1833. William Faulkner's Absalom Absalom begins in 1833 when the stranger uh, Thomas Stupin writes into Jefferson. तो यहाँ पर आप लोगों को ये की पॉइंट है कि जो एब्सलम एब्सलम है वो कब शुरू होता है, वो 1833 में ही आ, शुरू होता है ये वर्क, और इसी में जो थॉमस स्टूपिन है वहां पर आप लोगों को जेफरसन में देखने को मिलता है। तो इस तरह के क्वेश्चंस आपको टीजीटी, पीजीटी और यूजीसी नेट लेवल हर जगह देखने को मिलते हैं। What is the name of Stupin's estate? जो स्टूपिन का, का जो प्लेस है, जो उसका स्टेट है, उसकी संपत्ति है, उसने उसका नाम क्या रखा है? तो वो है आपका स्टूपिन्स हंड्रेड। उन्होंने अपने जो संपत्ति है, स्टेट है, उसका नाम क्या रखा हुआ है? Stupin's hundred. So here you can, uh, you can see here कि वो जो थॉमस स्टूपिन है वो जेफरसन कब आता है, मिसिसिपी कब आता है, 1833। जो स्टोरी है वो भी 1833 में ही सेट है, स्टार्ट होती है। He builds a plantation named Stupin's hundred. वो एक प्लांटेशन का, प्लांटेशन करवाता है एक प्लेस में, और Stupin's hundred takes a wife Ellen Coldfield and has two children Judith and Henry. तो उनकी जो वाइफ है उसका नाम क्या है यहाँ पर, वो आपका एलन कोल्डफील्ड, और उनकी दो, उनके दो बच्चे भी हैं इसमें, जूडिथ एंड हेनरी। साथ साथ में आपका रिवीजन भी हो जाएगा। विलियम फॉकनर केम फ्रॉम, जो विलियम फॉकनर है वो कहाँ के रहने वाले हैं, कहाँ से हैं, तो वो है आपका मिसिसिपी। तो मिसिसिपी में ही उन्होंने योकना पटाफा, अभी मैंने आप लोगों को बताया था कि जो फिक्शनल कैरेक्टर, फिक्शनल एक सेटिंग उन्होंने बनाई है प्लेस की, वो योकना पटाफा का बनाया है, और वो कहाँ की है, Mississippi. Next is the novel takes place in fictional county of Yoknapatawpha. तो ये आपका आंसर ऑलरेडी आप लोगों को, अब तो इतनी बार मैं बोल चुका हूँ तो आप लोगों को याद हो चुका होगा योकना पटाफा। और रिपीटिशन का सिंपल सा हर वीडियो में मैं आप लोगों को बता देता हूँ जो भी नए हैं कि कभी-कभी थोड़ा सा ऑकवर्ड लगता है कि इतनी बार हम रिपीट क्यों कर रहे हैं। तो जैसा ही वीडियो क्या होगा एंड होता है, वीडियो के एंडिंग में आप लोगों को कुछ नेम बिल्कुल क्लियर याद हो जाएंगे, क्योंकि मैं उन्हें इतनी बार वीडियो में बोल चुका होता हूँ। तो रिपीटिशन एक की है इंग्लिश लिटरेचर की, अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो उसमें एक, अगर मैं कहूँ सीक्रेट की बात, मैं कहूँ कि एक जो सीक्रेट है वो क्या है, वो यही है कि आपको चीज़ों को बहुत बार रिपीट करना होता है। अगर आप रिपीट नहीं करेंगे तो बहुत सारी चीज़ें आप भूल जाएंगे। तो फिक्शनल काउंटी जो है वो क्या है, योकना पटाफा है।
So we already have gone through this. Yoknapatawpha County is a fictional Mississippi county created by American author William Faulkner and uh, based upon inspired by Lafayette County. हाँ ये एक क्वेश्चन इस तरह से भी बन सकता है कि जो योकनापटाफा काउंटी है ये जो प्लेस है इसका एक्चुअल किससे रिलेशन है तो वो आपका लेफिटे काउंटी से रिलेशन है। और एक और चीज, एक क्वेश्चन ये बहुत इंपॉर्टेंट है फॉकनर से रिलेटेड, द यूपीपीजीटी वाले थोड़ा सा ध्यान देंगे कि योकना Faulkner often refer to Yoknapatawpha County as my apocryphal county. उन्होंने जो योकनापटाफा काउंटी है उसको एपोक्रिफल काउंटी का नाम भी दिया था। The father of Bundren family is named, जो बंडन फैमिली थी, ओके, तो बंडन फैमिली के बारे में हमने डिटेल में वर्क में देखा है, तो आप तीनों वर्क को एक बार जरूर देखिए और फिर ये एमसीक्यू दोबारा से कीजिए तो आप लोगों को सारी चीजें याद हो जाएंगी। तो जो फादर है बंडन फैमिली का आ, वो कौन है, तो वो कौन है आपका Anse. So Anse is the father of, और हम कहें कि हेड ऑफ बंडन फैमिली। बहुत मुश्किल से वो लोग वहां पर पहुंचते हैं, आ, जो उनकी मदर की डेथ हो जाती है और उसे लेकर जा रहे होते फ्यूनरल के लिए। The head of Bundren family Anse is a poor farmer afflicted with hunchback whose instincts are overwhelmingly selfish. तो वो क्या है, अपने आप में एक बहुत सेल्फिश है। देखा आप लोगों ने देखा है इस स्टोरी में कि जो आंसे है वो लास्ट में क्या कर लेता है, जैसे ही वाइफ का फ्यूनरल होता है वो शादी भी कर लेता है, he, he gets married. So the mother of Bundren family is named is, तो जो बंडन फैमिली है उसमें जो मदर है जिसकी डेथ हो जाती है वो कौन होती है, तो हम लोगों ने देखा है कि वो कौन है, Edie. Edie Bundren the dying mother, वो क्या हो जाती है, उसकी डेथ हो जाती है। Who has ordered her coffin to be built under her window and who has extracted a promise from her family that they will take her to Jefferson to bury her. तो यहाँ पे एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों का इससे रिलेटेड कि जो एडी मर जाती है, जब उसकी डेथ हो जाती है तो अपनी फैमिली को क्या प्रॉमिस करने को कहती है कि उसको कहाँ बरी किया जाए, तो वो था आपका जेफरसन में। और वहीं पर आन से जो है वहां पर जाता है और जल्दी से क्या कर लेता है, अपना मीन्स ही वाज सेल्फिश, और जल्दी से वो जो वहां पर एक उसे लेडी मिलती है उससे वो शादी भी कर लेता है। The oldest son of Bundren family is named, जो ओल्डेस्ट है, सबसे बड़ा जो है वो बंडन फैमिली में कौन है, तो वो था आपका कैश। और कैश ही क्या करता है, जो उसका कॉफिन होता है यहाँ पे आप लोगों को ध्यान रखना है कि जो कैश था वही कॉफिन भी क्या करता है, बनाता है। Cash Brundon and okay here so Cash Brundon जो है ओल्डेस्ट है and narrate section 18, 22, 38, 53 and 53, uh, 59 इतने सेक्शन को स्टोरी में क्या करता है, नैरेट करता है। The second son of the Brundon family is name, और जो सेकंड सन है बंडन फैमिली का वो कौन है? So he was Dal. Dal is the second second son about 28, वो 28 इयर्स का है। He is the son most given to introspection and thought. Uh, Jovel the violent son who owns the horse. The youngest son of Brundon family, और जो सबसे छोटा है वो कौन है? वो है आपका Vardhaman. Vardhaman Brundon, the youngest of the Brundon, uh, children. The middle child of Brundon family is named, जो मिडिल uh, चाइल्ड है वो कौन है? वो है आपका जोवेल। जेवल जो है वो है a bastard child of Eddie and Whitfield the minister. यहाँ पे आप लोगों को ध्यान भी रखना है कि इस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो बास्टर्ड चाइल्ड है वो कौन है एडी का, और विटफील्ड का बास्टर्ड चाइल्ड कौन होता है, वो तो है जोवेल। एक डॉटर भी उनकी होती है, तो डॉटर का नाम क्या था? जो ओनली डॉटर है, she got raped and she got pregnant, तो वो कौन है? वो है आपका ड्यूईडेल। ड्यूईडेल उनकी ओनली डॉटर होती है एंड she is 17, वो 17 साल की है and a recent sexual experience has left her pregnant, और वो प्रेग्नेंट हो जाती है। Now let's come to the next question. Eddie's long standing wish is, जो लॉन्ग की एडी की लॉन्ग स्टैंडिंग विश थी वो क्या थी? To be buried in Jefferson. जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि जो एडी है वो उसका क्या था, एक, एक विश थी कि उसे क्या किया जाए, जेफरसन में उसको क्या किया जाए, बरी किया जाए। It was Eddie's long standing wish to be buried among her birth family here. तो उसे क्या करना था, सिंपली उसकी एक विश थी कि उसे जेफरसन ले जाया जाए और वहीं उसको बरी किया जाए। Where does Hightower wife die, और यहाँ पे क्या है, जो हाई टावर है उसकी जो वाइफ है वो उसकी डेथ कहाँ होती है? सो, वो प्लेस था आपका Memphis. The town people gossip about Hightower saying that his wife Mrs. Hightower went bad on him and ended up getting killed in Memphis. और उसकी, उसको जो मारा जाता है वो था आपका मेम्फिस में। Hawthorne completed the Scarlet Letter in what year? यहाँ पे एक क्वेश्चन आप लोगों को हाउथन से ऐड किया गया है। तो हाउथन ने जो स्कारलेट लेटर था उनका बहुत फेमस वर्क है स्कारलेट लेटर, इसे भी हम कंप्लीट करेंगे। जो अमेरिकन राइटर्स की सीरीज आप लोगों की चल रही है अभी, सॉरी रशियन राइटर की चल रही है, वो आपका रोशनी मैडम उसके लिए बना रही हैं, तो उन्हें ज़रूर देखिए। आपके रशियन जितने वर्क हैं वो बहुत डिटेल में वीडियोस बना रही हैं, उसे आप लोग चेक कीजिए। उसी के साथ में उसके बाद हमने अमेरिकन राइटर्स की सीरीज़ को रखा है, तो उसे आप लोग देख सकते हैं। तो जो द स्कारलेट लेटर है वो कब आप लोगों का पब्लिश हुआ था, वो है आपका 1850 में। ये आ, एक रोमांस वर्क है, historical fiction by American author Nathaniel Hawthorne and it got published in 1815। Chillingworth pretend to be what profession. यहाँ पे जो चिलिंग चिलिंग है वो क्या प्रिटेंड करता है कि उसका प्रोफेशन कौन सा है, तो वो प्रोफेशन उसका डॉक्टर उसका प्रोफेशन होता नहीं है, वो सिर्फ क्या करता है एक तरह से वहां पर प्रिटेंड करता है। To whom does Hawthorne apply the term the leech. यहाँ पे एक टर्म यूज किया जाता है हाउथर्न के द्वारा, वो किसके लिए यूज किया जाता है, वो था आपका चिलिंगवर्थ के लिए। Here is the uh, key point to remember about that. Uh, Roger Chillingworth is called the leech because he sucks the spirit and strength from Reverend Dimmesdale, the way the aquatic leech exploits and often kills its host. तो चिलिंगवर्थ भी वही काम करता है जो लीच करता है, इसलिए हाउथर्न ने उसका नाम चिलिंग चिलिंगवर्थ का नाम लीच रखा था, या उसको इस तरह से आ, उन्होंने आ, एक टर्म उनके लिए अप्लाई किया था। तो होपफुली आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा और आप लोगों की अच्छी तैयारी चल रही होगी। आप लोग ज़रूर जो सीरीज़ चल रही हैं उन सीरीज़ को ज़रूर देखिए, उससे आपके टीजीटी पीजीटी लेवल के एग्ज़ाम हो और चाहे यूजीसी नेट लेवल के एग्ज़ाम हो, वो सभी आप लोगों के क्वालिफाई होंगे हंड्रेड परसेंट। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, see you in next video.